हेलो स्टूडेंट्स, बेटा आज हम हम करेंगे question number 38 chapter number 3 change in profit sharing ratio. Question क्या कहता है? P Q R were partners sharing profit in the ratio of one is to three is to two. Following was their balance sheet as at thirty first March two thousand eighteen. कह रहे क्रेडिटर हैं two lakh eighty thousand, outstanding expenses हैं fifteen thousand, workman compensation reserve है sixty thousand, investment fluctuating reserve forty five thousand और कैपिटल से two lakh five lakh three lakh. और इधर कह रहा है लैंड और बिल्डिंग फाइव, इन्वेस्टमेंट की मार्केट वैल्यू है वन लाख टेन थाउजेंड और बुक वैल्यू कितनी है one lakh twenty five thousand. Stock है two twenty, debtors three twenty, bank balance one sixty, advertisement seventy five thousand. Clear? कह रहा है उसके बाद देखो लास्ट में आप लोगों को बैलेंस शीट देखनी है, ठीक है। लास्ट में कह रहा है on first 2018, April 2018, they will they decided to share profit in the ratio of four is to six is to five. It was agreed that claim of workman compensation reserve has been estimated. अब देखो रिजर्व हम लोगों ने बना रखा था पी क्यू आर ने सिक्सटी थाउजेंड का और क्लेम कितने का कर दिया वर्कर्स ने वन लाख का, तो लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई, मतलब लॉस हो गया, इसलिए रिवैल्यूएशन डेबिट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मोटरसाइकिल वैल्यूड है थर्टी थाउजेंड वाज अनरिकॉर्डेड, मतलब एसेट अनरिकॉर्डेड है, जब उसे रिकॉर्ड करेंगे तो एसेट डेबिट हो जाएगी, क्योंकि एसेट बढ़ती है तो डेबिट होती है, एसेट का डेबिट बैलेंस होता है, इंक्रीज तो डेबिट। क्लियर। नेक्स्ट कह रहा है outstanding expenses were not to be payable more. अब यहाँ पर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस की अमाउंट नहीं दे रखी, तो आप बैलेंस शीट में देखोगे कि हमारे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हैं कितने, कितने हमारे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस ये हैं हमारे फिफ्टीन थाउजेंड के। वो कह रहा है अब पे करने की ज़रूरत नहीं है, इसका मतलब लाइबिलिटी डिक्रीज, लाइबिलिटी का कौन सा बैलेंस होता है क्रेडिट, तो वो डिक्रीज होती है तो डेबिट होती है। कह रहा है वैल्यू ऑफ स्टॉक भी इंक्रीज टू, टू का मतलब होता है तक, कितने तक बढ़ गया दो लाख नब्बे हज़ार तक, पहले कितना था टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक और अब है टू लाख नाइन्टी थाउजेंड तक, इसका मतलब सेवेंटी थाउजेंड से इंक्रीज हो गया और एसेट इंक्रीज होती है तो डेबिट होती है। कह रहा है provision for doubtful debtors be created five percent on debtor. अब हमें देखना है हमारे डेटर हैं कितने, कितने हमारे डेटर, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड के हमारे डेटर हैं, उनका फाइव परसेंट अगर आप करोगे तो लाइबिलिटी इंक्रीज, प्रोविज़न का मतलब होता है लाइबिलिटी, और जब मुझे बनानी है लाइबिलिटी बढ़ानी है तो इसका मतलब वो क्रेडिट हो जाएगी, तो इसकी एंट्री हो जाएगी revaluation account debit to provision for doubtful debtors. उसके बाद है गुडविल वैल्यूड होगी तो आपको पता है सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग निकालेंगे। कह रहा है the work of reconstitution was assigned to firm auditor. कह रहा है एक काम है, रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है पुनर्निर्माण करना, दोबारा बनाना, बनाना किसी बिल्डिंग को दोबारा बनवाना है, उसको पैसे पे करने हैं, ठीक है। तो लाइबिलिटी बढ़ गई, लाइबिलिटी बढ़ेगी तो रिवैल्यूएशन क्या हो जाएगा आप लोगों का, लाइबिलिटी इंक्रीज होती है तो ऑडिटर क्रेडिट हो जाएगा और रिवैल्यूएशन डेबिट हो जाएगा। अब हमें कह रहा है जर्नल एंट्रियाँ करनी है और रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है। क्लियर है? देखो जैसे जैसे क्वेश्चन में गिवन है ना वैसे वैसे करते जाओ। पहली क्लेम की एंट्री है और दूसरी मोटरसाइकिल की एंट्री है, तो पहले क्लेम की करूँगी मैं, दूसरी मोटरसाइकिल वाली करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा आप लोगों का ledger folio, debit amount, credit amount, particular ledger folio, debit amount और क्रेडिट अमाउंट। पहली एंट्री क्या है वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की, कह रहा है हमारा वर्कमैन हमेशा डेबिट होगा, याद रखना। Workman compensation reserve account debit, आप पूरा पूरा लिखना बेटा ये, to work provision for, for workman claim, compensation claim account credit. ये हमने ये बना रखा था सिक्सटी थाउजेंड का, क्लेम कितने का कर दिया वर्कर्स ने, वन लाख का, ठीक है। तो हमें कितने का लॉस हो गया, फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का और देने पड़ेंगे, तो लॉस हो गया, लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई। तो रिवैल्यूएशन यहाँ पर पहले रिवैल्यूएशन को डेबिट करते हुए दिखा देंगे, कितने की, चालीस हज़ार का लॉस हो गया एक तरह से, ठीक है, लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई, एक तरह से लॉस हो गया, ठीक है। ऐसे भी सोच सकते हो, लॉस ऑलवेज डेबिट, ठीक है। तो चालीस हज़ार रुपये अब किस में ट्रांसफ़र करें, अगर प्रॉफिट होता है तो कैपिटल इंक्रीज हो जाती, अब लॉस हो रहा है तो कैपिटल डिक्रीज होगी, और कैपिटल जब डिक्रीज होती है तो क्या होती है, डेबिट, क्योंकि कैपिटल का कौन सा बैलेंस होता है, कैपिटल का बेटा क्रेडिट बैलेंस होता है। जब वो इंक्रीज होगी तो क्रेडिट, और जब वो डिक्रीज होगी तो डेबिट, ठीक है। तो लॉस की वजह से डेबिट हो जाएगा। क्या है, P's capital account debit, Q's capital account debit, R's capital account debit to revaluation. कितना हो गया फोर्टी थाउजेंड का, इसको बांट देंगे फोर्टी थाउजेंड को, कितना आएगा ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशो में सिक्स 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 और फोर टाइम सिक्स आएगा, तो एक को सेवन कर लेंगे, इसको करेंगे हम तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा ट्वेंटी थाउजेंड, और इसको करेंगे हम ये आ जाएगा three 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 thirteen thousand thirty three. तो इनको अगर हम ऐड करेंगे तो हमारा हो गया ना ये ट्वेंटी थाउजेंड। एक को इंक्रीज़ कर दो और एक को डिक्रीज़ कर दो, ठीक है, तो आपका ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट में क्या कह रहा है आपका थर्ड, सेकंड एंट्री क्या है, सेकंड एंट्री में बता रहा है वो देखो मोटरसाइकिल की एंट्री करनी है, अनरिकॉर्डेड थी, एसेट इंक्रीज तो डेबिट होगी, तो यहाँ पर हो जाएगा motorcycle account debit, account debit to revaluation account.
कितना? थर्टी थाउजेंड। लिख लेना narration, asset recorded in account, कुछ भी लिख सकते हो वो तो आप, asset increase, asset recorded in the account. Third है हमारा, अब देखो दो एंट्रियां हो गई। थर्ड में कह रहे हैं आउटस्टैंडिंग की करनी है, फिर स्टॉक की, फिर प्रोविजन की, तो स्टेप बाय स्टेप भी करते जाओ। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस नहीं देने की जरूरत है, नॉट टू बी पेबल का मतलब है अब हमें नहीं देने, तो लाइबिलिटी डिक्रीज होगी। लाइबिलिटी का कौन सा बैलेंस होता है? क्रेडिट, तो जब वो डिक्रीज होती है तो डेबिट हो जाती है। तो यहाँ पर कह रहा है liability decrease, outstanding expenses account debit to revaluation account, कितने से? फिफ्टीन थाउजेंड से। उसके बाद नेक्स्ट क्या कह रहा है, valued of stock be increase to two lakh ninety thousand. Two का मतलब होता है तक बढ़ गया, तो हमारा स्टॉक बढ़ गया। Fourth entry, stock account debit to revaluation account, कितना बढ़ गया बेटा हमारा? टू सेवेंटी था, वो टू ट्वेंटी था, अब बढ़ गया टू सेवन नाइन्टी तक। टू का मतलब होता है दोनों का डिफरेंस, तो कितने से एंट्री हो जाएगी इसकी? सेवेंटी थाउजेंड। क्लियर है? नेक्स्ट कह रहा है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेटर्स बनाने हैं। प्रोविजन मेरी लाइबिलिटी होती है, लाइबिलिटी बनानी है मतलब इंक्रीज करनी है तो क्रेडिट हो जाएगी, तो यहाँ पर हो जाएगा revaluation account debit, debit to provision for, for doubtful debtors. Fifth entry हो गई, फाइव परसेंट ऑन डेटर करेंगे हम, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड का फाइव परसेंट करोगे आप तो सिक्सटीन थाउजेंड आ जाएगा आप लोगों का। यहाँ तक समझ में आ गया। नेक्स्ट क्या कह रहा है, गुडविल की वैल्यूड करनी है। अब देखो गुडविल का वैल्यूएशन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो हम ओल्ड रेशो देखेंगे कितना है हमारा old ratio, one is to three is to two, और कौन कौन पार्टनर है, पी क्यू और आर, और न्यू रेशो क्या है हमारा, is equal to four six और फाइव। अब हम देखेंगे सेक्रीफाइसिंग है और गेन है, और हम किसका फॉर्मूला लगाएंगे, सेक्रीफाइसिंग का। सेक्रीफाइसिंग Ratio क्या होता है, old ratio minus new ratio. हम देखेंगे पी ने क्या किया, सेक्रीफाइस या gain, one by six minus four by fifteen, thirty LCM आ जाएगा, फाइव माइनस वन, वो सॉरी फोर, एक मिनट, एट आएगा बेटा यहाँ पर, फिफ्टीन टू जा और सिक्स फाइव जा, ठीक है। माइनस के थ्री बाई थर्टी, इसका मतलब माइनस आया, सेक्रीफाइसिंग का फॉर्मूला लगाया तो ये क्या हो जाएगा, गेन। क्यू का देखेंगे अब हम, three by six minus six by fifteen, LCM आ जाएगा थर्टी, सिक्स फाइव जा फिफ्टीन माइनस सिक्स टू जा ट्वेल्व, यहाँ पर आ गया थ्री बाई थर्टी। ये क्या आ गया, पॉजिटिव इमेज है तो सेक्रीफाइस, क्लियर है। तो और हम देखेंगे आर का, आर का क्या आएगा, टू बाय सिक्स ओल्ड है और फाइव बाय फिफ्टीन न्यू है, तो यहाँ पर आ जाएगा, एक मिनट, ये आ जाएगा थर्टी आप लोगों का, फाइव जा टू जा टेन, तो zero, no entry will be there, इसकी कोई एंट्री नहीं होगी, मतलब या ना सेक्रीफाइस कर रहा और ना गेन कर रहा। तो अब देखो गुडविल कितनी है हमारी, गुडविल है वन लाख, तो इनकी एंट्री क्या हो जाएगी आप लोगों की गुडविल की। अब हमें यहाँ से ये पता लग गया एक गेन कर रहा है, कौन, पी, तो P's capital account debit to Q's capital, R कुछ कर ही नहीं रहा तो उसकी कोई एंट्री नहीं होगी। तो पी वन लाख का कितना कर दोगे आप, थ्री बाई थर्टी, तो ये आ जाएगा आपका टेन थाउजेंड, और वन लाख का three by thirty ten thousand. तो ये पता लग गया पी डेबिट हो रहा है और क्यू क्रेडिट हो रहा है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब लास्ट में क्या कह रहा है वो, एक और एंट्री रह गई हमारी। देखो हमने स्टेप बाय स्टेप किया, पहले क्लेम की एंट्री कर दी, फिर मोटरसाइकिल की, उसके बाद आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस की, फिर स्टॉक की, उसके बाद प्रोविज़न की भी कर दी, गुडविल की भी कर दी। अब हमारी ये एंट्री रह गई रिकॉन्स्टिट्यूशन, इसमें क्रेडिटर है, ये हमारा क्रेडिटर है, क्रेडिटर इंक्रीज होंगे तो लाइबिलिटी इंक्रीज, तो वो क्रेडिट होती है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू कौन है, ये हमारा ऑडिटर, कितने से बेटा, कह रहा है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ पे करने हैं हमको उसको, एक तरह से लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई। ये हो गई हमारी जर्नल एंट्रियाँ। अब हमें क्या करना है बेटा, हमें रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है इनको देखते हुए, ठीक है। कुछ रह तो नहीं गया ना, नहीं कुछ नहीं रहा, ठीक है, सारे हमने ट्रांसफ़र कर दिया। अब देखो ध्यान से देखना है आप लोग, अब हमें क्या बनाना है, रिवैल्यूएशन। एक मिनट में एक पेज ले लेती हूँ। देखो अब हमें क्या बनाना है, ये यहाँ से ना तुम्हें, ताकि मैं दिखा पाऊँ, रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है।
अकाउंट। जब भी जनरल से रिवैल्यूएशन में ट्रांसफ़र करते हैं तो अगर रिवैल्यूएशन क्रेडिट हो रहा होगा वो ट्रांजेक्शन क्रेडिट साइड आ जाएगी, अगर रिवैल्यूएशन डेबिट हो रहा होगा वो ट्रांजेक्शन डेबिट साइड आ जाएगी। अब देखो ध्यान से देखो, यहाँ पर रिवैल्यूएशन क्या हो रहा था, डेबिट हो रहा था, है ना, तो डेबिट हो रहा है तो कहाँ क्या क्या आ जाएगा यहाँ पर, टू वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की वजह से डेबिट हो रहा था कितना, sixty thousand, forty thousand. Clear है, ये कह लो या फिर कह लो लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही थी ना इस कंडीशन में, तो इसलिए फोर्टी थाउजेंड आ गए। दूसरे में क्या कह रहा है, रिवैल्यूएशन कैपिटल में, तो कैपिटल में ट्रांसफर होगा ये, तो रिवैल्यूएशन में ट्रांसफर नहीं होगा, किस में होगा ये, कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर होगा। क्लियर है, क्योंकि ये हमें सिर्फ क्या देखनी है यहाँ पर, एसेट्स और लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज, बस ये दो ट्रांजेक्शन आएंगी। तो कैपिटल हमारी किस में, एसेट या लाइबिलिटी में नहीं आती है, तो ये यहाँ पर ट्रांजेक्शन नहीं होगी, ये किस में जाएगा, कैपिटल अकाउंट में। मोटरसाइकिल की वैल्यू बढ़ रही थी, एसेट इंक्रीज हो रही थी, रिवैल्यूएशन क्रेडिट हो रहा था, दोनों कंडीशन देख सकते हो, एसेट इंक्रीज हो रही तो भी इधर, रिवैल्यूएशन क्रेडिट हो रहा है तो भी इधर। टू मोटरसाइकिल कितना, थर्टी थाउजेंड। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस की वजह से भी हमारा रिवैल्यूएशन क्रेडिट हो रहा था, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, या फिर कह सकते हैं लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही थी तो लॉस हो रहा था। दोनों आपको जो इजी लगे वैसे सोचो आप। स्टॉक हमारा बढ़ रहा था सत्तर हज़ार से, एसेट इंक्रीज हो रही थी हमारी, ठीक है, तो भी इधर आएगी, और वैसे भी रिवैल्यूएशन क्रेडिट हो रहा है तो भी इधर आएगा। बाय स्टॉक कितना हो गया आप लोगों का ये सेवेंटी थाउजेंड का। नेक्स्ट में क्या कह रहा था, revaluation provision for doubtful debtors हैं, लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है तो वैसे भी डेबिट हो गया, और लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है तो लॉस होता है, वैसे भी इधर आना है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, to provision for doubtful debts. आपको फुल फॉर्म में ही लिखना है बेटा, मैं शॉर्टकट में लिख लूँ चाहे, मैं आपको समझा रही हूँ क्योंकि। नेक्स्ट में क्या कहा कहता है, हमने गुडविल का ट्रीटमेंट करा था, गुडविल तो कैपिटल में जाता है, रिवैल्यूएशन में नहीं आता। उसके बाद है ऑडिटर की फीस बढ़ गई थी, क्रेडिटर लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई थी, या फिर कह लो मुझे लॉस हो रहा है, कैसे भी सोच लो, रिवैल्यूएशन डेबिट हो रहा है ऐसे सोच लो, या फिर क्रेडिट लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई ऐसे सोच लो, ठीक है। तो टू ऑडिटर ट्वेंटी थाउजेंड, क्लियर है। अब देखो सेवेंटी प्लस थर्टी, थोड़ा ये गलती हो गई मेरे से, थोड़ा नीचे कर लेना इसको। सेवेंटी प्लस थर्टी कितना हो गया आप लोगों का, one lakh, one lakh fifteen thousand, और यहाँ पर करोगे आप ट्वेंटी सिक्सटी सेवेंटी सिक्स, तो ये आ जाएगा आप लोगों का 39,000। ये हो गया प्रॉफिट बैलेंस आया, इसलिए to profit transfer to, to P's capital, Q's capital और आर्स कैपिटल। और रिवैल्यूएशन का ट्रीटमेंट हमेशा कौन से रेशो में होगा, ओल्ड रेशो में। इसके अलावा कभी भी किसी ना सेक्रीफ कुछ भी नहीं बोलेगा, कभी नहीं कहेगा revaluation not to be distributed, कुछ भी ऐसा नहीं बोलेगा। हमेशा 100%, 1% भी नहीं, 100% ओल्ड रेशो में, ठीक है। तो 39,000 है, ओल्ड रेशो क्या है हमारा one by six, sixty five hundred ये वाला आ जाएगा, zero zero nineteen thousand five hundred ये आ जाएगा, क्योंकि 39,000 का दूसरा क्या है हमारा थ्री बाई सिक्स करेंगे, और थर्ड क्या है हमारा 39,000 का टू बाई सिक्स करेंगे, तो कितना आ जाएगा ये हमारा जीरो जीरो थर्टीन थाउजेंड। तो ये आ गए हमारे कैपिटल, ठीक है। ये बनाना था इस क्वेश्चन में, रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना था, जनरल एंट्रियाँ करनी थी, फिर ये कैपिटल में ट्रांसफ़र हो जाएगा, और जो बची हुई एंट्रियाँ थी ना जिनका कैपिटल पे इफेक्ट पड़ना था वो कैपिटल में आ जाएंगी, ठीक है बेटा। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 39, A B C are partner sharing profit and losses in the ratio T is to two is to one. From first April 2019 they decided to share, uh, future profit losses equally. तो इक्वली 3 है तो 3 का इक्वल क्या होगा, one is to one is to one, ठीक है। 2 होते तो one is to one, 3 है तो one is to one is to one, जितने पार्टनर है इक्वली कहते तो उतना ही 1 आ जाएंगे। प्रॉफिट एंड लॉसेज का क्रेडिट बैलेंस है, क्रेडिट मतलब प्रॉफिट, प्रॉफिट होगा तो कैपिटल बढ़ेगी, ठीक है, प्रॉफिट होगा तो कैपिटल बढ़ेगी, क्लियर है। और जहाँ क्रेडिट हो, इसका भी एक लॉजिक है, क्रेडिट होता है तो डेबिट हो जाता है और डेबिट होता है तो क्रेडिट। चलो वैसे मैं बताऊंगी आगे। कह रहा है एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट है, ये मेरे लिए सीधा सीधा लॉस होता है। लॉस होगा तो पार्टनर्स की कैपिटल बढ़ेगी या कम होगी? कम होगी, इसलिए इसकी एंट्री हमेशा क्या होती है, पी एंड एल सस्पेंस हमें डेबिट बैलेंस दे रखा है, एक्सपेंसेस हैं तो पार्टनर्स की कैपिटल को कम करेंगे तो debit A B C to advertisement suspense. Workman compensation reserve हमें 60,000 का दे, दे रखा है, अगर इसकी कोई क्लेम दे रखा है तो ठीक है, नहीं तो ये बढ़ जाता है, ठीक है, आगे देख लेंगे। गुडविल वैल्यूड है, कह रहे goodwill should be valued at 2 year purchase of super profit, तो सुपर प्रॉफिट निकालना पड़ेगा पहले हमें। एवरेज प्रॉफिट फर्म का दे रखा है 75,000 और कैपिटल इन्वेस्टेड दे रखा है कितने का, 6 लाख का, और नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न 10, तो यहाँ से कैपिटल एम्प्लॉयड से हमें एनपी आ जाएगा।
और ये हमें एपी दे रखा है, AP minus NP SP आ जाएगा, इनटू में number of year purchase goodwill आ जाएगी। कह रहा फर्नीचर की बुक वैल्यू है fifty thousand, to be reduce to, to का मतलब है तक, कितने तक हो गया है, थर्टी थाउजेंड तक। इसका मतलब कितने से रिड्यूस हुआ है, ट्वेंटी थाउजेंड से रिड्यूस हो गया। फर्नीचर मेरी एसेट है, एसेट रिड्यूस होती है तो क्या होती है, क्रेडिट, तो revaluation account debit to furniture आ जाएगा। कंप्यूटर की बुक वैल्यू है फोर्टी थाउजेंड, रिड्यूस हो गया बाय, बाय का मतलब होता है इतने से ही होगा, टेन थाउजेंड। कंप्यूटर भी मेरी एसेट है और वो डिक्रीज हो रही है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, रिवैल्यूएशन टू कंप्यूटर टेन थाउजेंड। कह रहा क्लेम है हमारा फिफ्टी थाउजेंड का, अब देखो सिक्सटी का मेरा रिजर्व है, फिफ्टी का मेरा क्लेम हो गया, इसका मतलब टेन थाउजेंड अभी भी हमारे रिजर्व में पड़े हुए हैं, उसे ओल्ड पार्टनर ओल्ड Ratio में बांट लेंगे। कह रहा इन्वेस्टमेंट की बुक वैल्यू थर्टी थाउजेंड और उसको जब रीवैल्यू करा तो वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की निकली, इसका मतलब फाइव थाउजेंड से क्या हो गई, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम हो गई, तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कम होगी तो वो मेरी एसेट है, क्लियर है। तो एसेट जब कम होती है तो क्या होती है, क्रेडिट, तो रिवैल्यूएशन टू इन्वेस्टमेंट आ जाएगा इसका। यहाँ तक समझ में आ गया। कह रहा है सिर्फ जर्नल एंट्रियाँ करनी है, उसके बाद प्रॉफिट और लॉस अकाउंट को ट्रांसफ़र कर देना है कैपिटल्स में। वो रिवैल्यूएशन अकाउंट नहीं बोल रहा, वो कह रहा है जो भी प्रॉफिट या लॉस आए उसको कैपिटल में ट्रांसफ़र कर दो, ठीक है। और गुडविल का तो एडजस्टमेंट करोगे। देखो क्वेश्चन नंबर है आपका 39, पर्टिकुलर क्या कह रहा है, देखो फर्स्ट में कह रहा है प्रॉफिट और लॉस का क्रेडिट बैलेंस है। प्रॉफिट और लॉस का कौन सा बैलेंस है, क्रेडिट। तो कैपिटल क्या होंगी, क्रेडिट का मतलब होता है प्रॉफिट, है ना, प्रॉफिट है तो डेबिट हो जाएगा, कैपिटल क्योंकि इंक्रीज होंगी तो पहले की हो जाएगा P and L account debit to A's capital to B's capital to C's capital. कितना हो गया, ट्वेंटी थाउजेंड का है और Ratio क्या है, two is to two is to one, two by five, तो यहाँ पर आ जाएगा eight thousand, eight thousand, four thousand. Clear हो गया। देखो प्रॉफिट है, प्रॉफिट की वजह से कैपिटल बढ़ेंगी, बढ़ेंगी तो इसलिए प्रॉफिट हमेशा क्या हो जाएगा, डेबिट। दूसरा, अगर पी एंड एल का क्रेडिट बैलेंस दे रखा होता है तो वो डेबिट होता है, और अगर पी एंड एल का डेबिट बैलेंस होता है इसका मतलब लॉस, तो वो क्रेडिट होता है, ठीक है, ऐसे याद रख लेना। दूसरा क्या कुछ क्या कह रहा था, पी एंड एल एडवर्टीजमेंट है, ये मेरे एक्सपेंसेस होते हैं, एक्सपेंसेस की वजह से कैपिटल क्या होगी, कम, तो A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to advertisement suspense account. Fifteen thousand है तो ये अगर बटेंगे तो यहाँ से हो जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड इंटू में two by five, six thousand, six thousand और थ्री थाउजेंड। थर्ड क्या कह रहा है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है तो एंट्री हो जाएगी। पहले तो वर्कमैन हमेशा डेबिट होगा, workman compensation reserve account debit कितना, सिक्सटी थाउजेंड का, to workman compen provision for, for workman compensation claim account credit हो गया, फिफ्टी थाउजेंड का क्लेम है। अभी भी हमारे दस हज़ार रुपये रिजर्व में एक्स्ट्रा है, उन्हें ओल्ड पार्टनर ओल्ड में बांट लेंगे। To A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. Ten thousand है, टू बाय फाइव, तो ये आ जाएगा फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड और टू थाउजेंड। नेक्स्ट है आपका फोर्थ मैं क्या कह रहा है, गुडविल का वैल्यूएशन करना है, तो गुडविल का वैल्यूएशन भी कर लो यहीं पर ही। देखो जैसे जैसे स्टेप बाय स्टेप कह रहे हैं हम तो वैसे ही क्वेश्चन कर रहे हैं। अब देखो गुडविल का वैल्यूएशन कह रहा है वो, गुडविल का ओल्ड Ratio देखेंगे पहले कितना है, two is to two is to one. New क्या कह रहा था आपसे, इक्वल, ठीक है, इक्वल कह रहे हैं। अब देखेंगे हम सेक्रीफाइसिंग या गेनिंग है और गेन, और पार्टनर कौन है, P A B C, A B C. तो यहाँ पर सेक्रीफाइस का फॉर्मूला लगाओगे, Ratio is equal to old ratio minus new ratio. Old कितना है टू अपॉन में फाइव, न्यू कितना है वन अपॉन में थ्री, फिफ्टीन एलसीएम आ जाएगा, फाइव थ्री जा और थ्री फाइव जा, वन अपॉन में फिफ्टीन आ गया, पॉजिटिव आ रही है तो सेक्रीफाइस। ये किसका था, ए का, बी का देखेंगे टू अपॉन में फाइव, सेम ही अमाउंट है तो वही आ जाएगा, टू अपॉन में five minus one by three, तो यहाँ पर फिफ्टीन आ गया, सिक्स माइनस फाइव सेम ही आएगा। ये भी सेक्रीफाइस पॉजिटिव हम इमेज है। सी क्या है हमारा, वन अपॉन में फाइव माइनस वन अपॉन में three, fifteen LCM three minus five, तो ये क्या आ जाएगा माइनस के टू बाय फाइव, तो ये क्या आ गया गेन। अब देखो ध्यान से, वन और one two, two by five he sacrifice कर रहा है, टू बाय फाइव ही गेन कर रहा है। अब हमें यहाँ से ये तो पता लग गया कि सी गेन कर रहा है तो सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट होगी, C's capital account debit to A's capital to B's capital.
ठीक है, और ये Ratio में बटेगी। गुडविल है कितनी, गुडविल हमें कैलकुलेट करनी है। क्या करनी है, गुडविल हमें कैलकुलेट करनी है। तो देखो यहाँ पर कैलकुलेट कर लेते हैं। गुडविल is equal to कितना आएगा आप लोगों का, कह रहा है गुडविल का फॉर्मूला है सुपर प्रॉफिट इंटू में नंबर ऑफ ईयर परचेज। अब हमें सुपर प्रॉफिट भी नहीं गिवन है। सुपर प्रॉफिट is equal to क्या होता है, average profit minus normal profit. AP तो हमें गिवन है लेकिन एनपी गिवन नहीं है, तो हाँ से हम एनपी कैलकुलेट कर लेंगे। एनपी का फॉर्मूला क्या होता है, कैपिटल एम्प्लॉयड इंटू में नंबर ऑफ ईयर परचेज, नहीं sorry normal rate of return upon में नंबर हंड्रेड। कैपिटल एम्प्लॉयड इसमें दे रखा है हमें कितने का, सिक्स लाख का, इंटू में नम टेन परसेंट, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका सिक्सटी थाउजेंड। और एपी आपको गिवन है सेवेंटी फाइव थाउजेंड का। एपी कितने का गिवन है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड का। ये आ गया आपका एनपी। और यहाँ से तुम क्या निकाल सकते हो, एसपी फिफ्टीन सेवेंटी फाइव थाउजेंड, क्योंकि एपी माइनस एनपी सिक्सटी थाउजेंड, तो कितना हो जाएगा ये फिफ्टीन थाउजेंड। अब हम गुडविल कैलकुलेट कर लेते हैं। गुडविल is equal to कितना है, पंद्रह एसपी इंटू में नंबर ऑफ ईयर परचेज कितना दे रखा था, टू ईयर परचेज, तो यहाँ से आ गया आपका थर्टी थाउजेंड। अब हमें पता लग गया गुडविल हमारी कितनी आ गई है, थर्टी थाउजेंड, तो इसको बांट लेंगे वन अपॉन में फिफ्टीन, ये टू अपॉन में फिफ्टी है ना, फिफ्टीन है, टू अपॉन में फिफ्टीन इंटू में थर्टी थाउजेंड, तो कितना हो जाएगा four thousand. Four thousand credit के आगे, और यहाँ पर अगर हम करेंगे वन बाय फिफ्टीन तो टू थाउजेंड ए का आ जाएगा, टू थाउजेंड बी का आ जाएगा। ठीक है, गुडविल का ट्रीटमेंट हो गया। तो यहाँ पर गुडविल की एंट्री क्या हो गई, C's capital account debit to A's capital to B's capital, कितने से फोर थाउजेंड और टू थाउजेंड टू थाउजेंड, सारी एंट्रियां हो गई। अब क्या कह रहा है वो देखो, अब हमने देखो प्रॉफिट बांट लिया, एडवर्टीजमेंट बांट लिया, वर्कमैन हो गया, गुडविल हो गई। फोर्थ नंबर पे क्या कह रहा है, फर्नीचर की वैल्यू रिड्यूस हो गई है टू थर्टी थाउजेंड। अब फर्नीचर की वैल्यू रिड्यूस कर दो। देखो क्वेश्चन, फर्नीचर क्या मेरी एसेट है, एसेट डिक्रीज होगी तो क्रेडिट होगी, तो कोई क्या आ जाएगा, revaluation account debit to furniture, कितने से हो गई है, टू का मतलब है दोनों का डिफरेंस, तो ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट में क्या कह रहा है, कंप्यूटर की भी वैल्यू रिड्यूस हो गई है, तो तुम चाहो तो एक साथ कर सकते हो अभी, लेकिन मैं स्टार्टिंग है आप लोगों की, आप अभी ट्वेल्थ में आए हो तो मैं अभी नहीं करा रही मतलब, लेकिन इनकी एक कंबाइंड एंट्री भी हो जाएगी डायरेक्ट। कंप्यूटर की भी रिड्यूस हो रही है तो टू यहाँ कंप्यूटर भी हो जाएगा, ठीक है, और दोनों को ऐड कर देंगे ऐसे, लेकिन कोई बात नहीं, आप धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप सीखो। उसके बाद क्या कह रहे हैं, नेक्स्ट कितनी एंट्रियाँ रह गई हमारी, बस दो एंट्रियाँ रह रही हैं, ठीक है। यहीं पर कर लेते हैं, स्पेस है क्योंकि ledger folio, debit amount, credit amount. Next entry है हमारी, कंप्यूटर की वैल्यू रिड्यूस हो गई, बाय लिखा है, बाय का मतलब होता है इतने से ही, तो कंप्यूटर भी हमारी एसेट है, revaluation account debit to computer कितने से, टेन थाउजेंड से, क्लियर है। उसके बाद क्या कह रहा है, वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम की हमने कर ही दी, क्योंकि देखो यहाँ पर कर दी हमने, वर्कमैन कंप्यूटर की भी हो गई, फर्नीचर की भी हो गई, कंप्यूटर वर्कमैन हमने इसके साथ ही कर दी थी। अब लास्ट बची हमारी इन्वेस्टमेंट, रिड्यूस हो गई थी इन्वेस्टमेंट भी, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा revaluation account debit to investment. अब वो कह रहे हैं इन सबको ना फाइव थाउजेंड से, अब इन सबको कह रहा है रिवैल्यूएशन अकाउंट की एंट्री करनी है, अकाउंट नहीं बनाना, क्या करनी है, एंट्री करनी है आप लोगों को। और रिवैल्यूएशन किस में ट्रांसफर होता है, कैपिटल में। अब देखो ध्यान से देखना, यहाँ पर रिवैल्यूएशन का कुछ नहीं आया था तो इसको छोड़ देंगे, यहाँ पर रिवैल्यूएशन का कुछ नहीं आया था कैपिटल में जाते हैं, ये भी कैपिटल में जाता है, ये भी कैपिटल में छोड़ देंगे। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व में भी कुछ नहीं आया था क्योंकि लॉस नहीं हो रहा था ना प्रॉफिट हो रहा था, तो ही रिवैल्यूएशन आता है, तो इसको भी छोड़ देंगे। और ये गुडविल की एंट्री है, ये भी सिर्फ कैपिटल में ही ट्रांसफ़र होगी, तो बचा क्या हमारा, फर्नीचर की एंट्री होगी रिवैल्यूएशन में। तो मैं क्या करूँगी यहाँ पर, मैं देखूँगी रिवैल्यूएशन कितने से डेबिट हो रहा है, रिवैल्यूएशन, रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाऊँगी मैं नॉर्मली रफली, तो कितने से यहाँ पर डेबिट हो रहा है, ट्वेंटी से डेबिट हो रहा है फर्नीचर की वजह से, ट्वेंटी थाउजेंड रफली भी कर सकते हो आप, मैं बस बना के दिखा रही हूँ आपको। कंप्यूटर, कंप्यूटर की वजह से भी डेबिट हो रहा था टेन थाउजेंड, और इन्वेस्टमेंट की वजह से भी डेबिट हो रहा था, इन्वेस्टमेंट की वजह से फाइव थाउजेंड। तो इसका कौन सा बैलेंस आ गया, मतलब लॉस वाला बैलेंस आ गया, यहाँ आ जाएगा थर्टी फाइव थाउजेंड, और यहाँ पर लिख देंगे बाय लॉस ट्रांसफर टू कौन, पी is capital, Q's capital और आर्स कैपिटल। अगर ऐसे हम बना रहे होते तो यही करते हैं एंट्री हम थर्टी फाइव थाउजेंड को old partner old ratio, old ratio क्या है two is to two is to one, तो thirty five thousand into में टू बाय, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड और, और कितना आएगा ठीक है, ये हो गया। अब देखो इसकी वो वैसे कह रहा था तुमसे एंट्री करनी है, मैंने रिवैल्यूएशन अकाउंट बना दिया, वैसे वो क्या कह रहा था सिर्फ एंट्री करनी थी, तो तुम जहाँ रिवैल्यूएशन डेबिट हो रहा है उसे प्लस कर ले, इधर की तरफ लिख लेते हैं मतलब रफली डेबिट साइड, और जहाँ क्रेडिट हो रहा है उसे क्रेडिट साइड, और दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं। ठीक है, जो बैलेंस आता, अगर डेबिट बैलेंस आ रहा है इसका मतलब लॉस, यहाँ पर डेबिट हो, डेबिट डेबिट तीनों साइड में डेबिट ही हो रहा था, इसका मतलब लॉस आ रहा है, लॉस की वजह से कैपिटल वो कैपिटल्स क्या होंगी, कम होंगी, तो वैसे भी डेबिट हो जाएंगी। देखो P's capital account debit, loss की वजह से कैपिटल कम होती है ना, Q's capital account debit, R's capital account debit to revaluation, क्योंकि लॉस आ रहा था, लॉस की वजह से कैपिटल कम होती है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, मैंने अभी कैलकुलेट करके बता ही दिया, फोर्टीन थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड और सेवन थाउजेंड, और यहाँ पर आ जाता थर्टी फाइव थाउजेंड। अब देखो वैसे भी तुम अगर इसे ट्रांसफ़र करते कैपिटल में, वैसे भी तुम इसे कैपिटल में अगर ट्रांसफ़र करते तो पी क्यू आर, तो भी तो बेटा डेबिट साइड ही आता, पी क्यू आर तो भी डेबिट साइड ही आता, कैपिटल डेबिट ही होती, तो बस हो गई कैपिटल डेबिट। ठीक है, कंप्लीट हो गया ये हमारे यहाँ से क्वेश्चन, और इसमें कुछ भी गिवन नहीं है। देखो क्वेश्चन हो गया, गुडविल आ गई थी हमारी फोर थाउजेंड डेबिट के और ये टू टू क्रेडिट के और थर्टी फाइव लॉस आ गया। ठीक है, तो यहाँ तक हमारे कंप्लीट हो गए क्वेश्चंस। थैंक यू बच्चा।